आज हम सीखने वाले हैं एक python script के बारे में, जिसे मैं पर्सनली बहुत यूज़ करता हूँ और ये मेरा बहुत ज़्यादा समय बचाती है। तो मैंने सोचा कि आपके साथ भी ये शेयर करी जाए। script के बारे में थोड़ा फंक्शन बता देता हूँ, script करती क्या है। जैसे कि आप मोका प्रो से कॉर्नर पिन को एक्सपोर्ट करते हैं और यहाँ पे लाते हैं और आपको जैसे कि फर्स्ट फ्रेम को सेट करना है यहाँ पे, तो आप क्या करते हैं, फ्रॉम में जाते हैं, कॉपी टू करते हैं और यहाँ पे नो एनिमेशन करते हैं और इन सब में आप नो एनिमेशन करते हैं। कुछ ऐसे करके आपका ये फ्रेम सेट हो जाता है। ठीक है, मान लीजिए आपके पास एक बड़ा शॉट है जिसके अंदर आपको 15-20 कॉर्नर पिन के यूज़ करने की ज़रूरत पड़ रही है, तो आप सबको ऐसे करते रहेंगे तो आपका बहुत समय वेस्ट होगा। उसी समय को बचाने के लिए हम क्या करते हैं, तो आपको मैं script दिखाता हूँ वो कैसे काम करती है। यहाँ से मैं कॉर्नर पिन को लेके आया, यहाँ पेस्ट करा, कीबोर्ड में F5 की को प्रेस करा। जैसे ही F5 को प्रेस करूँगा तो यहाँ पे आप देखेंगे उसने मेरा रेफरेंस फ्रेम को सेट कर दिया है और उसने यहाँ पे ये सब चीज़ें भी हटा दी है। अगर मैं लास्ट फ्रेम में सेट करना चाहता हूँ तो मैं आपको दिखाता हूँ, सेट कॉर्नर पिन करता हूँ तो देखिए लास्ट फ्रेम में सेट होगी। अगर मिडल फ्रेम में करना चाहता हूँ तो मिडल फ्रेम में हो जाएगी। इससे होगा क्या कि आपको बार बार जाके नो एनिमेशन नहीं करना पड़ेगा, कॉपी टू नहीं करना पड़ेगा। सबसे मेन बात कि ये script आपको मिलेगी कहाँ, ये script आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और उसे इंस्टॉल करना भी आपको मैं समझा देता हूँ कि इसे इंस्टॉल कैसे किया जाएगा। और अगर जैसे कि आप यहाँ पे मेरा नाम देख रहे होंगे, अगर ये आप अपना कस्टमाइज चाहते हैं तो उस चीज़ को भी कैसे चेंज कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में ये फोल्डर मिलने वाला है, सेट कॉर्नर पिन वाला। इसके अंदर आपकी तीन फाइल रहने वाली है। ठीक है, ये python script की फाइलें हैं। तो ये तीनों फाइलों को कैसे आपको यूज़ करना है अपने पीसी पे वो बता देता हूँ। तो आपको करना क्या है, आप अपने डॉट न्यूक फोल्डर के अंदर जाएं। यहाँ पे आपको करना क्या है, एक, एक फोल्डर क्रिएट करना है जिसका नाम होगा python. ठीक है, इसको क्रिएट करने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे जाके आप सेट कॉर्नर पिन को कॉपी करें और यहाँ पे पेस्ट करें। ठीक, एक काम आपका यहाँ पे ख़त्म हो गया। इसके बाद डॉट न्यूक फोल्डर के बाहर आपकी एक मेन्यू की फ़ाइल बनी होगी, तो आप इसे खोलें। तो मेन्यू की फ़ाइल के अंदर आपको करना क्या है, जो मैंने आपको यहाँ पे फाइल दी है उसमें से ये पूरा कॉपी करें, ठीक, और इस मेन्यू में लास्ट में जाके यहाँ पे पेस्ट कर दें। इतना ही करना है आपको।
और ये जो फाइल है इसको भी खोलें, ये कॉपी करें यहाँ से, और आपके सिस्टम में जो डॉट न्यूक फाइल के अंदर जो ये फाइल आपको यहाँ पे दिखाई देगी इसे खोलें और वहाँ पे भी ये पेस्ट कर दें। और थोड़ा मैं अभी आपको बता देता हूँ कि ये काम कैसे करती है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है, ये आपको एक पाथ बता रहा है कि आप इस फोल्डर के अंदर जाके चेक करिए। हमने एक फोल्डर का नाम बनाया python, तो आपका जैसे ये लिखा हुआ है पी कैपिटल है, तो यहाँ पे भी पी कैपिटल ही रहना चाहिए, ठीक है। इसके बाद जो आपने मेन्यू में देखा था, हमने यहाँ पे जैसे मैंने प्रमोद यहाँ पे VFX लिखा हुआ है, अगर यहाँ पे आप कुछ भी नाम लिखेंगे तो वो आपको यहाँ पे डिस्प्ले होने वाला है। अगर आप नाम को कस्टमाइज़ करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे चेंज करना है, ठीक है। तो ये script मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, और इससे आप आराम से इंस्टॉल कर पाएंगे। अगर आपको तब भी कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इसी तरह की वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अगली बार मिलते हैं, धन्यवाद।